हेलो दोस्तों, मैं विकास स्वागत करता हूं आपका VM FURNITURE HOUSE में। दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा एक wardrobe का साइज कैसे काउंट करते हैं और एक कंप्लीट wardrobe की कॉस्टिंग किस प्रकार से काउंट करते हैं। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों स्क्रीन पे आपको एक wardrobe दिख रही है जिसकी लंबाई 12 फीट, चौड़ाई 10 फीट और गहराई 2 फीट है। दोस्तों अब हमारा फार्मूला है लंबाई इंटू चौड़ाई। दोस्तों हम जब भी wardrobe का साइज काउंट करेंगे उसमें हम लंबाई और चौड़ाई को लेंगे, गहराई को काउंट नहीं करते हैं। ठीक है फ्रेंड्स। दोस्तों देखिए अब लंबाई 12 फीट, चौड़ाई 10 फीट, जब हम इसको काउंट करेंगे तो हमारा टोटल फीट आ जाएगा 120 फीट। ये हमारा साइज है wardrobe का। ठीक है दोस्तों, अगर आपको साइज इंच में दे, wardrobe का जो साइज है वो अगर इंच में हो, जैसे स्क्रीन पे आपको दिख रहा है 144 इंच इसकी लंबाई है और 120 इंची इसकी चौड़ाई है। ठीक है दोस्तों, अब इसको कैसे काउंट करेंगे तो दोस्तों इसका सिंपल सा तरीका ये है, हम लंबाई और चौड़ाई को इंटू कर देंगे, 144 इंची इंटू 120 इंची। देखिए फ्रेंड्स आया है 17,280। दोस्तों ये हमारा इंच में आया है। दोस्तों इसको फिट में करने के लिए हम 17,280 में 144 का भाग देंगे तो हमारे पास आ जाएगा 120 फीट। देखिए दोस्तों जब हमने ऊपर सिंपल सिर्फ फिट को काउंट करा था तो भी एक सौ फीट, 120 फीट आ रहा था और अब हमने इंच से काउंट करा तो भी 120 फीट आ रहा है। ठीक है फ्रेंड्स। दोस्तों अब हमारा जो भी फिट आया है उसको हम रेट से इंटू कर देंगे। दोस्तों मार्केट में अलग अलग रेट होती है। अगर आप विथ मटेरियल लेते हैं तो नौ सौ रुपये से लेकर बारह सौ रुपये तक की रेट चलती है। अगर आप लेबर पे लेते हैं तो दो सौ रुपये से तीन सौ रुपये तक की रेट चलती है। दोस्तों wardrobe चाहे आप बॉक्स वाली बनाएँ या सिंपल wardrobe बनाएँ, डोर वाली, दोस्तों squarefeet हमेशा लंबाई इंटू चौड़ाई में ही काउंट होगा, गहराई को काउंट नहीं करते हैं। ठीक है फ्रेंड्स। दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद दोस्तों।